हेलो स्टूडेंट्स, अपने Lesson 9 आनुवांशिकता एवं जैव विकास में आज हम देखेंगे कि मनुष्य में विभिन्न विशेषताओं को निर्धारित करने में आनुवांशिकता किस तरह से महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और इनमें से एक विशेषता है लिंग निर्धारण। तो इस वीडियो में आप English और हिंदी दोनों में ही इस टॉपिक को हम स्टडी करेंगे और क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको हिंदी में देखते हैं। तो अब हम जैसे बात कर रहे हैं कि किस तरह से क्या विशेषता है कि लिंग का निर्धारण हो रहा है मनुष्य में, और यहाँ पर जो है आनुवांशिकता एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है लिंग निर्धारण में, यानी कि महिला अगर लड़के को जन्म दे रही है या लड़की को जन्म देती है, यह आनुवांशिकता पर निर्भर करता है। अब मनुष्य में 23 जोड़े गुणसूत्र हैं। 23 जोड़े का मतलब हो गया कि उसमें 46 गुणसूत्र होते हैं और प्रत्येक जोड़ी में जैसे कि आप इस चित्र में देख रहे हैं, ये जो है फीमेल सेक्स ऑर्गन है, जहां पर आप ये दो गुणसूत्र देख रहे हैं जो एक जैसे हैं, और यहाँ पर जो मेल है, मेल के अंदर दोनों गुणसूत्र हमें अलग दिखाई दे रहे हैं। तो फीमेल में दोनों गुणसूत्र एक्स एक्स होते हैं, जबकि मेल के अंदर एक एक्स और एक वाई गुणसूत्र होता है। तो अब किस तरह से लड़का जन्म लेगा या लड़की जन्म लेगी, तो उसको हम देखते हैं। जैसे कि अभी हमने देखा कि फीमेल्स के अंदर दोनों गुणसूत्र कैसे हैं, एक्स एक्स। तो युग्मनज के निर्माण के दौरान अगर एक्स और एक्स क्रोमोसोम्स आते हैं तो वो किसका निर्माण होता है, मादा का। और अगर एक्स और वाई क्रोमोसोम्स मिलते हैं या गुणसूत्र मिलते हैं तो यहाँ से ये हमें पता चलता है कि जो युग्मनज का निर्माण हुआ उसमें अगर ये दो क्रोमोसोम्स हैं, एक एक्स और एक वाई, तो यहाँ पर एक लड़के का जन्म होता है। अब किस तरह से ये गुणसूत्र आपस में मिलते हैं इसको हम देखते हैं एक बार। जैसा कि अभी हमने कहा कि मादा के अंदर दोनों ही गुणसूत्र एक्स है, जबकि पिता में एक एक्स है और एक वाई। तो जब एक गुणसूत्र मादा से तो डेफिनेटली एक्स ही आएगा, और जब पिता से भी अगर एक्स आ रहा है तो जो युग्मनज का निर्माण हुआ उसमें दोनों ही गुणसूत्र अगर एक्स एक्स हैं तो आ, कैसा बच्चा जन्म ले रहा है, मादा। और अगर मादा से एक्स क्रोमोसोम्स और पिता से अगर वाई क्रोमोसोम्स आ रहा है, गुणसूत्र आता है, तो एक्स और वाई यानी कि यहाँ पर किसका जन्म हो रहा है, एक लड़के का जन्म होता है। तो यहाँ पर ये कहना गलत होगा कि माँ जो है वो जिम्मेदार है एक पुत्र प्राप्ति के लिए, जबकि जैसा कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि पिता के अंदर वो वाई क्रोमोसोम है जो कि किसके लिए जिम्मेदार है कि एक लड़के का जन्म हो।
अब कुछ रोचक तत्व हम देखते हैं, जैसे कि सरीसृप में अगर हम देखें तो निषेचित अंडे को सेने का जो तापमान है वह क्या निर्धारित करता है कि अंडे के अंदर विकसित होने वाली संतति नर है या मादा। और कुछ प्राणी जैसे घोंघा अपना लिंग बदल सकता है, तो यहाँ से हमें यह पता चलता है कि लिंग निर्धारण हमेशा आनुवांशिक नहीं होता। अब एक बार इसके हम क्वेश्चंस को देख लें कि मानव में डैश लिंग सूत्र महिलाओं में उपस्थित होता है, वह एक्स वाई लिंग किसमें उपस्थित है? यहाँ पर हम लिख सकते हैं नर, और ऊपर हमारा first fill in the blanks में क्या आ जाएगा, मादा में एक्स एक्स होता है और एक्स वाई किसके अंदर होता है, पुरुष में या नर, है ना, हम पुरुष लिख सकते हैं या नर लिख सकते हैं। तो ये हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। सेकंड क्वेश्चन है, मानव में लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है, चित्र बना के समझाइए। तो अभी एक चित्र तो जैसे मैंने आपको बताया और दूसरा चित्र आप इस तरह से देखकर यहाँ से आप बता सकते हैं कि अगर एक्स और एक्स क्रोमोसोम्स मिल रहे हैं युग्मनज में तो यहाँ पर लड़की का जन्म होगा और जहाँ पर एक्स और वाई होते हैं वहाँ पर लड़के का जन्म होता है। तो यहाँ इन्होंने दो खाली स्थान दिए हैं, यहाँ पर एक्स आएगा और यहाँ पर भी एक्स, यहाँ पर एक्स और वाई आएगा। जैसा कि अभी हम देख रहे हैं एक्स इन्होंने दिया है और यहाँ पर होगा एक्स वाई और यहाँ पर एक्स एक्स। तो ये चित्र हम बना सकते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स अब एक बार इसी worksheet को हम English में देखते हैं। As we have just studied that the heredity is playing an important role in determining various characters in humans, and one of such characteristic is the sex determination. That means women, whether she will give a birth to male child or a female child, is also dependent on heredity. Now humans are having 23 pair of chromosomes, means total 46 chromosomes are there, and e-, each uh, pair of chrom in each pair of chromosomes, one chromosome is from the mother and the other is from the father. So as you are seeing in the diagram, in case of females both the chromosomes are similar, that means X and X, whereas in case of male, if we see, one chromosome is X and the other is Y, which shows that male is responsible for sex determination. And how male is responsible? So let us see. Now female is having X, X and male is having X, Y. So when in case of a zygote formation, if a zygote is getting X chromosomes from female and X from male, that means the zygote so formed is having a chromosome XX. So in this case a female child is born, and if X chromosome from female and Y from the male, so the zygote so formed is having XY chromosomes, means a male child will be formed. So here it has been clear that female is not responsible for sex determination, rather male is responsible for the determination of sex. And this Y chromosome can also be known as the sex chromosomes. Now let us see some of the interesting facts, and these interesting facts are that in case of few reptiles, the temperature at which the fertilized eggs are kept determines whether the animals developing in the egg will be male or female. And in some animals such as snails, the individuals can change the sex, so this indicates that sex is always not genetically hereditary. Now let us, uh, see the question answers. First question is, in case of human females, sex chromosomes are represented by XX and in XY is in case of male. Second question, how does sex determination occurs in humans? Explain with the diagram. This questions many times comes in your board exams also. So here, as it has been explained here, so when X and X fuses, means the zygote contains X and X, so it is a girl child. And when X from female and Y from male, so the zygote so formed is having X and Y chromosomes here, means male child will be born. So in this fill in the blanks, it contains Y chromosomes. So this XX means female child is born and XY means male child is born. So this diagram we can draw for this question, second question. Now it is, uh, giving some points to think that, uh, what is your understanding about sex determination. You can write few lines, you can discuss with your teachers, and more further what you want to know about the sex determination, you can also write in these, uh, fill in the blanks, these, uh, fill ups, whereas, uh, during your class with your teacher, so you can discuss these topics further if you have any query about sex determination. Hope students, this worksheet must be clear to you, and if you haven't subscribed my channel, do subscribe it, and thank you for watching this video.